नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स आज हम देखने वाले हैं वो अपना हो जाता है environment का पार्ट नंबर सेकंड, ठीक है। ये BA, BSc, BCom second semester वालों के लिए सभी के लिए हो जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट होता है। और इसमें आप क्या करना है, कम से कम 80 प्लस आराम से कर सकते हो अगर आप जो मैं यहाँ पर पार्ट देना हूँ सारा के सारे अच्छे प्रकार से पढ़ लोगे तब, ठीक है। 80% प्लस आराम से हो जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स बने रहिएगा। और जिस किसी को पीडीएफ चाहिए, पीडीएफ कहाँ मिलेगी, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा हमारी साइट का, वहां पर आप जैसा जाकर उसे डाउनलोड कर सकते हैं। या फिर आप कहाँ जाओगे, हमारी साइट पर डायरेक्टली जा सकते हो, W W W paper hacker dot in, वहां पर आप विजिट करोगे तो आपको वहां पर बटन मिल जाएगा, ठीक है। सेकंड सेमेस्टर वालों के लिए वहां के अंदर जाइएगा तो वहां पर आपको ये मिल जाएगी, ठीक है। तो बढ़ते हैं फटाफट क्वेश्चनों की ओर। तो 50 तक हमने क्या देख लेते हैं, पार्ट नंबर 1 में देख लेते हैं, अब हम देखेंगे 51 से आगे की ओर, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने कुछ इस प्रकार से हो जाता है कि सौर तंत्र का सबसे बड़ा ग्रह है। तो सौर तंत्र आपको पता होगी कौन कौन से ग्रह होते हैं। सबसे पहले तो हो जाता है अपना सूर्य, क्या होता है भाई, सूर्य होता है। उसके बाद अपना होता है बुध, है ना। सारे के सारे देख लेते हैं क्योंकि क्वेश्चन बचना नहीं चाहिए। बुध होता है, उसके बाद क्या होगा, शुक्र आएगा। शुक्र के बाद अपनी पृथ्वी आती है, पृथ्वी के बाद अपना क्या आता है, मंगल आता है, ठीक है। मंगल के बाद क्या होगा, बृहस्पति होगा, बृहस्पति के बाद शनि होगा, उसके बाद अरुण, फिर वरुण और फिर यम हो जाता है, ठीक है। तो टोटल कितने ग्रह हैं भाई, 9 ग्रह हैं। 10वें ग्रह की खोज कर रखी है अमेरिका वालों ने, मगर वह अभी इसमें ऐड नहीं करते हैं, ठीक है, इसे मान्यता नहीं दी गई है, ओनली 9 ग्रहों को ही मान्यता दी गई है। तो बात करते हैं, पूछ रखा है सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है। तो आपसे क्वेश्चन दो प्रकार से पूछेगा, बड़े में पूछेगा तब। तो एक तो पूछेगा सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है, तो वो हो जाता है अपना बृहस्पति, ठीक है। एक पूछेगा सेकंड नंबर का, ये तो हो जाता है फर्स्ट नंबर का सबसे बड़ा ग्रह। अगर पूछ ले सेकंड नंबर का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा होता है, तो वो हो जाता है अपना शनि, ठीक है। बड़े में पूछेगा तो ये पूछ लेगा। अब आपसे पूछेगा सबसे छोटा ग्रह कौन सा है, तो वह कौन सा हो जाएगा, सूर्य के सबसे समीप बुध ग्रह हो जाएगा, ठीक है। और सीक्वेंस भाई आपको याद होना चाहिए, किनके उपग्रह नहीं होते हैं, ये भी क्वेश्चन बनते हैं कि किन उपग्रहों के उपग्रह नहीं है। चार ऑप्शन देगा, एक आपको दे रखा होगा उसमें यम और बुध और शुक्र का कोई भी उपग्रह नहीं होता है, बाकी सभी के उपग्रह होते हैं, ठीक है। तो बात करते हैं, सबसे छोटा हो गया बुध, सबसे बड़ा हो गया बृहस्पति, सेकंड नंबर का सबसे बड़ा हो गया शनि, ठीक है। और किस किस के उपग्रह नहीं होते हैं, यम के, शुक्र के और बुध के। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन रखा है वायुमंडल में नाइट्रोजन की मात्रा है। तो बता रखा है आपको कि ये तो भाई याद होना चाहिए, वायुमंडल में कितनी कितनी परसेंटेज में गैस है, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है, हर एग्जाम में, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी आपको देखने को मिलते हैं ये तो, है ना। तो बात करते हैं, सभी हमें याद होना चाहिए। तो नाइट्रोजन कितनी होती है, 78%। ऑक्सीजन कितनी होती है, ऑक्सीजन होती है 21%। और यही बात करते हैं CO2, कार्बन डाइऑक्साइड कितनी होती है, 0.04%। अगर यही बात कर ले मृदा में, ठीक है, मृदा में O2 कितनी होती है ऑक्सीजन? तो होती है छियालीस पॉइंट साठ परसेंट। ये सारे के सारे आपको याद होना चाहिए, क्वेश्चन पूछेगा तो यहीं से पूछेगा। तो देखा है वायुमंडल में नाइट्रोजन की मात्रा है तो वो हो जाएगी 78 परसेंट। आगे बढ़िएगा नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखा है जैव विविधता का प्रमुख कारण है। जीवों में विविधता का प्रमुख कारण क्या होता है? जीन, विभिन्न जलवायु अवस्था, विभिन्न पारिस्थितिक तंत्र या फिर इनमें से कोई नहीं। जैव विविधता, जीवों में विविधता क्यों पाई जाती है? क्योंकि जलवायु क्या होती है, अलग अलग क्षेत्रों की अलग अलग होती है। तो जीव जैव विविधता का मुख्य कारण क्या होगा? विभिन्न जलवायु अवस्था। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी रहने वाला है। आगे देखते हैं, क्या है भूमध्य सागरीय जलवायु में कौन सा देश स्थित है? भूमध्य सागरीय जलवायु में कौन सा देश स्थित है? पहला मोरक्को, सीरिया, लेबनान, साइप्रस। तो भूमध्य सागरीय जलवायु में कौन सा देश स्थित है भाई? वह हो जाएगा अपना साइप्रस। ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे देखिएगा, खमसिन है। खमसिन क्या है? चक्रवात है, स्थानीय पवने हैं, वृष्टि है या फिर समुदायी धाराएं हैं। तो खमसिन है क्या? ये स्थानीय पवने हो जाती हैं, है ना। इजी क्वेश्चन। आगे बढ़िएगा, O3 से अधिक उपयोग अधिक युक्त वायुमंडल की सतह है। O3 मतलब ओजोन की बात कर रहा है। ओजोन से अधिक युक्त वायुमंडलीय सतह कौन सी है? ट्रोपोस्फियर या फिर स्ट्रेटोस्फियर, मेसोस्फीयर या फिर थर्मोस्फीयर। तो O2 O3 मतलब ओजोन, ओजोन युक्त अधिक युक्त वायुमंडलीय सतह कौन सी हो जाएगी? तो वो हो जाएगी थर्मोस्फीयर। ठीक है, right answer option number D हो जाएगा। और O3 क्या करती है? पराबैंगनी किरणों को पृथ्वी पर आने से रोकती है। आगे बढ़ते हैं, दो स्थानों के मध्य दाब के अंतर को कहते हैं। दो स्थान है, इनके मध्य जो दाब का अंतर होगा, डिफरेंस होगा, वो उसे क्या कहा जाता है, ये आपको बताना है। रखा है दाब प्रवणता, दाब वृद्धि, दाब ह्रास, इनमें से कोई नहीं। तो दो स्थानों के मध्य दाब के अंतर को क्या कहते हैं भाई? दाब प्रवणता कहा जाता है। ठीक है ना, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा यहाँ पर। आगे देखिएगा, दे रखा है संचार उपग्रह वायुमंडल के किस स्तर में अवस्थित किए जाते हैं। जो संचार उपग्रह होते हैं, है ना, जैसे कि हम छोड़ते हैं ना यहाँ से सैटेलाइट वगैरह की बात हो रही है, तो सैटेलाइट कहाँ छोड़ते हैं भाई, कौन से मंडल में छोड़ते हैं? बाह्य मंडल, समताप मंडल, आयन मंडल या फिर अपना क्षोभ मंडल। तो आपको सीक्वेंस बाय तो याद ही होगी, सबसे पहले क्षोभ मंडल, फिर समताप मंडल, फिर मध्य मंडल, फिर आयन मंडल, फिर बाह्य मंडल। तो क्षोभ मंडल में हमारे पता है बिजली का कड़कना हो गया है ना, प्राकृतिक घटनाएं देखने को मिलती हैं यहाँ पर क्षोभ मंडल में अपनी।
और यहां पर दे रखा है क्या, संचार। अच्छा, तो संचार की बात कर रहा है, हम इन देखे थे सैटेलाइट वगैरह कहाँ छोड़ते हैं, सैटेलाइट छोड़ते हैं हम मध्यमंडल में। मध्यमंडल नहीं, मध्यमंडल कहाँ होगा, ये क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्यमंडल और आयन मंडल में, है ना। तो राइट आंसर क्या होगा, आयन मंडल हो जाएगा, ठीक है ना। आगे बढ़िएगा, अगर पूछ ले सैटेलाइट वगैरह है, संचार उपग्रह जो होते हैं वो कहाँ छोड़ते हैं, वो छोड़ते हैं आयन मंडल में। आगे बढ़िएगा, जेट विमान सामान्यतः वातावरण के किस क्षेत्र में उड़ते हैं? जो जेट विमान होते हैं वो कहाँ उड़ते हैं, ये आपको यहां पर बताना है। तो पहला दे रखा है ट्रोपोस्फियर, मिसोस्फियर, स्ट्रेटोस्फियर या फिर थर्मोस्फियर। तो ये कहाँ उड़ते हैं ये तो आपको पता होगी। सबसे पहले क्या हो गया, क्षोभ मंडल। क्षोभ मंडल में क्या होती है, बिजली का कड़कना हो गया और और बाकी वगैरह हो जाते हैं ना। मगर इससे ऊपर कौन सा होता है, इससे ऊपर होता है अपना कौन सा भाई, स्ट्रेटोस्फियर। स्ट्रेटोस्फियर में क्या होते हैं, स्ट्रेटोस्फियर में विमान वगैरह उड़ते हैं ना, जेट विमान जो होते हैं, लड़ाकू विमान, ये कहाँ होते हैं, स्ट्रेटोस्फियर में। तो यहां पर राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़िएगा, यहां देखा है पृथ्वी की सतह का वह भाग जहां जीव रहते हैं उसे क्या कहते हैं, आयन मंडल, जैव मंडल, वायुमंडल या फिर इनमें से कोई नहीं। पृथ्वी की वह सतह, वहां पृथ्वी की वह सतह का वह भाग जहां जीव रहते हैं उसे क्या कहते हैं भाई, जैव मंडल कहते हैं, है ना। बिल्कुल इजीली है। आगे बढ़ते हैं, पृथ्वी सतह का ठोस भाग कहलाता है। पृथ्वी की जो सतह है उसका जो ठोस भाग है वह क्या कहलाता है, वायुमंडल, जलमंडल, स्थलमंडल या फिर मृदा अपरदन। तो पृथ्वी की सतह ठोस भाग जो होता है उसे क्या कहते हैं, स्थलमंडल कहते हैं। Right answer option number C हो जाएगा। आगे देखिएगा, देखा है सामाजिक वर्ग है। सामाजिक वर्ग जो है वो है क्या, श्रेणी है, प्राथमिक समूह है, द्वितीयक समूह है या फिर जनसमूह है। तो सामाजिक वर्ग जो होता है उसे क्या कहते हैं, जनसमूह कहते हैं। अच्छा, यहां से कोई दिक्कत नहीं है, रुकिएगा थोड़ा सा।
अभी थोड़ा सा हम क्या कर रहे थे, चेक कर रहे थे, ठीक है। अब हमारी क्लास हो चुकी है, स्टार्ट हो चुकी है दोबारा, ठीक है। तो कहाँ तक पहुंच गए थे हम? पहुंच गए थे भाई जूनागढ़ तक, ठीक है, मतलब जन समूह तक यहाँ तक हम पहुंच गए थे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट question की ओर। नेक्स्ट question देखा है, वे पौधे जो पानी में उगते हैं कहलाते हैं। तो पानी में जो उगते हैं वह पौधे क्या कहलाते हैं आपको यहाँ पर बताना है। जीरोफाइट, सैमोफाइट, हेलोफाइट या फिर हाइड्रोफाइट। तो राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है यहाँ पर बताइएगा। देखो यहां पर बात करते हैं जीरोफाइट। जीरोफाइट किसमें उगते हैं? शुष्क मृदा में, है ना, जिसे हम मरुद्भिद भी कहते हैं। और यहां बात करते हैं सैमोफाइट। सैमोफाइट कौन होते हैं? ये रेतीले, है ना, रेतीली मृदा में उगते हैं। रेतीली मिट्टी जो होती है उसमें सैमोफाइट उगते हैं। और हेलोफाइट की बात करते हैं, जो हेलोफाइट होते हैं वो क्या होते हैं? लवणोद्भिद होते हैं, ये लवण युक्त पौधे होते हैं। यही बात करते रखा है, वे पौधे जो पानी में उगते हैं, पानी में उगने वालों को क्या कहते हैं भाई? हाइड्रोफाइट कहते हैं। तो कुछ भी पूछ ले एग्जाम में, ठीक है, तो बिल्कुल हमें करना ही करना है। जीरोफाइट जो आ, कह सकते हैं मरुद्भिद होते हैं, शुष्क मृदा में उगते हैं। और हमारा जो होता है सैमोस सैमोफाइट, ये कैसे होते हैं? रेतीली मृदा में। हेलोफाइट लवणोद्भिद होते हैं और हाइड्रोफाइट जो पानी में उगते हैं, ठीक है ना, बिल्कुल। तो यहां पर राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आगे बढ़ते हैं, सौर मंडल में ग्रहों की संख्या है। तो सौर मंडल में ग्रहों की संख्या कितनी है? हमें देखा था सबसे पहले कौन आता है? सूर्य। सूर्य कोई ग्रह तो है नहीं, तो सबसे पहले क्या आ गया? सूर्य। सूर्य के सबसे पहला जो ग्रह आता है वो आता है बुध, उसके बाद आता है शुक्र, उसके बाद आती है हमारी पृथ्वी, उसके बाद आता है मंगल, उसके बाद आती है बृहस्पति, उसके बाद क्या आता है भाई? उसके बाद शनि आता है, उसके बाद अरुण, उसके बाद वरुण और यम। तो यहां पर कितने होते हैं? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ। टोटल ग्रह हमारे कितने हो गए भाई? नौ ग्रह हो गए। तो देखा है सौर मंडल में ग्रहों की संख्या कितनी हो जाएगी भाई? नौ हो जाएगी, ठीक है ना, बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट question देखा है, environment शब्द बना है। जो environment है ये शब्द किससे बना है आपको बताना है। यूनानी शब्द से, ग्रीक शब्द से, फ्रांसीसी शब्द से या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो यहां पर राइट आंसर हमारा क्या होगा? देखो तो बात करते हैं environment शब्द बना है किससे? ये फ्रांसीसी शब्द से। किससे? फ्रांसीसी शब्द इन्वारो, इन्वार्नर, है ना, इन्वायरनर से बना है, ठीक है ना। तो यहां पर राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। फ्रांस शब्द इन्वायरनर, ठीक है, इन्वायरनर से यहां पर बना है। आगे बढ़ते हैं, इकोलॉजी शब्द का विकास एवं जन्म किस शब्द से हुआ है? इकोलॉजी शब्द का विकास एवं जन्म किस शब्द से हुआ है आपको बताना है। पहले रखा है ओकोनॉमी, ओकोलॉजी।
हैक्लो हैक्लोलॉजी या फिर इथोलॉजी। तो यहां पर राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है? बिल्कुल कौन सा राइट होगा? देखो बात करते हैं इकोलॉजी शब्द का विकास एवं जन्म किस शब्द से हुआ है? तो वो हुआ है ओकोलॉजी से। किससे? ओकोलॉजी शब्द से हुआ है, ठीक है। इकोलॉजी का शब्द ओकोलॉजी से। आगे बढ़ते हैं, सूर्य का अल्ट्रावायलेट प्रकाश या किरणें उत्पादित करता है, कौन उत्पादित करता है आपको बताना है। Carbon monoxide, sulphur dioxide, ozone या फिर क्लोराइड। तो यहां पर बताना है कौन सा राइट होगा। सूर्य का अल्ट्रावायलेट प्रकाश या किरणें उत्पादित करता है, कौन उत्पादित करता है यहां पर आपको बताना है। तो कौन करता है भाई? ओजोन करता है ना। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़िएगा, यहां देखा है रबी की फसल है, तो रबी और खरीफ आप जानते हो है ना। तो रबी की फसल कौन सी हो जाएगी भाई? बहुत इजी है, रबी मतलब गेहूं, तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। और बाकी क्या हो जाएंगी? बाजरा, ये जायद वाली हो जाएगी है ना, बाजरा नहीं नहीं बाजरा कब होता है ये बारिश में, मतलब खरीफ वाली हो जाएगी, ये भी खरीफ वाली है और मक्का भी खरीफ वाली है, ठीक है ना। बिल्कुल आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, पृथ्वी की ऊपरी परत की मोटाई इनमें से किसके बीच है? तो जो क्षोभ ऊपरी की बात कर रहा ना, पृथ्वी की ऊपरी परत की मोटाई इनमें से किसके बीच में है? पृथ्वी की ऊपरी परत। अच्छा तो यहां पर बात कर रहा है, पृथ्वी की ऊपरी परत की बात कर रहा है, ठीक है, जो ऊपरी परत होती है, यहाँ पर कोर, सियोल और यहाँ पर, ठीक है, ये वाली ऊपरी परत कौन सी हो जाएगी भाई? बिल्कुल पांच पांच से पचास तक, या फिर दस से पचास, पांच से साठ, या फिर दस से साठ। तो यहां पर कौन सा राइट होगा? पृथ्वी की जो ऊपरी परत है उसकी मोटाई किसके बीच है? तो वह हो जाती है पांच से साठ किलोमीटर के बीच, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट है, पांच से साठ किलोमीटर के बीच। मानव और पादप के चारों ओर की दशाएं और परिस्थितियां कहलाती हैं। तो मानव और पादप के चारों ओर की दशाएं और परिस्थितियां क्या कहलाती हैं आपको बताना है। आवरण, पर्यावरण, विशेषीकरण या फिर प्रकृति। तो वह क्या कहलाती है? मानव तथा पादप के चारों ओर दशाएं और परिस्थितियां क्या कहलाती हैं? पर्यावरण कहलाती हैं भाई, ठीक है। आगे बढ़िएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। डॉक्टर सविंद्र सिंह ने, डॉक्टर सविंद्र सिंह ने पर्यावरण के तत्वों को कितने वर्गों में बांटा है? तो कितने वर्गों में बांटा है ये आपको बताना है। पर्यावरण के लिए जल, वायु और क्या हो जाएगा? जल, वायु और स्थल, है ना, यही तो हो जाएंगे बिल्कुल। तो तीन हो जाएंगे तत्व, तो कौन से हो जाएंगे भाई? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, तीन तत्वों में बांटा है। आगे बढ़िएगा, वायु बनी होती है, वायु किससे बनी होती है? तरल से, गैस से, ठोस से या फिर बाष्प से?
तो वायु किससे बनी होती है भाई? वायु गैसों से बनी होती है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। आगे देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा द्वितीय कार्य द्वितीय कार्य है? द्वितीय कार्य पूछ रखा है, ठीक है। तो कौन सा हो जाएगा? कृषि, शिकार करना, मनोरंजन या फिर मछली पकड़ना। निम्नलिखित में से कौन सा द्वितीयक कार्य है? कौन सा हो जाएगा? बिल्कुल, तो द्वितीय कार्य कौन सा हो जाएगा भाई? मनोरंजन हो जाएगा, है ना। द्वितीय कार्य क्या हो जाएगा? मनोरंजन, इंपोर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं, मानव का प्राचीनतम कार्य क्या है? तो मानव का प्राचीनतम कार्य क्या होता है आपको बताना है, कृषि, शिकार, पशुपालन या फिर खनन। तो यहां पर राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? मानव का प्राचीनतम कार्य क्या होता है? तो प्राचीनतम कार्य जो होता है वो होता है क्या है भाई? शिकार करना है ना। प्राचीनतम कार्य क्या है? शिकार करना। पहले मानव क्या करता था? शिकार करके भोजन करता था, है ना। आगे बढ़िएगा, रखा है कौन सा तत्व वातावरण में अधिक मात्रा में पाया जाता है? तो कौन सा तत्व जो है वो वायुमंडल में अधिक मात्रा में पाया जाता है? कैल्शियम, कार्बन, नाइट्रोजन या फिर फास्फोरस। तो हमने बताया था ना सबसे ज्यादा कौन पाता है? अठहत्तर परसेंट वायुमंडल में क्या है भाई? नाइट्रोजन। तो सबसे ज्यादा कौन सा बात, कौन सा पदार्थ पाया जाएगा या फिर तत्व पाया जाएगा? तो वो हो जाएगा अपना नाइट्रोजन, ठीक है ना, बिल्कुल। आगे बढ़िएगा, नेक्स्ट रखा है पर्यावरण का सर्वाधिक महत्वपूर्ण घटक है। जो पर्यावरण है उसका सर्वाधिक महत्वपूर्ण संघटक कौन सा है? ऊर्जा संघटक, जैविक संघटक, भौतिक संघटक, इनमें से कोई नहीं। तो कौन सा संघटक हो जाएगा? पर्यावरण का सर्वाधिक उपयुक्त संघटक है। तो आपको पता है पर्यावरण के अंदर कौन है सबसे उपयुक्त संघटक? तो वो हो जाता है ऊर्जा संघटक, है ना। कौन सा? ऊर्जा संघटक, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़िएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है किस यंत्र में वायु गति नापी जाती है? तो वायु गति किससे नापी जाती है ये आपको यहां पर बताना है, ठीक है। बात करते हैं रेन गेज, बारिश को नापते हैं, और जो थर्मोग्राफ होता है ना, थर्मोग्राफ, ये अपना होता है थर्मोग्राफ, जल को नापता है ना, जल को, थर्मोग्राफ, बिल्कुल। और बात करते हैं एनीमोग्राफ क्या होता है, ये वायु की थर्मोग्राफ, थल भूमि को नापता है ये। देखो रेन गेज की बात करते हैं, बारिश को नापने वाला, थर्मोग्राफ होगा ये थल को नापता है ना, थल को होगा थर्मोग्राफ, थल मतलब जमीन की बात हो रही है ना, भूमि को मापता है। और बात करते हैं जो होता है एनीमोग्राफ, ये होता है वायु की तीव्रता के लिए, ठीक है।
तो थोड़ा सा गड़बड़ हो रहा है क्या, थर्मोग्राफ, एनीमोग्राफ वायु वाला हो गया, ठीक है। तो यहां पर पूछ रखा है वायु गति नापी जाती है। वायु गति किससे नापी जाती है भाई? वायु की जो गति होती है वहां पे आती है एनीमोग्राफ से, ठीक है, यही बिल्कुल राइट होगा। आगे बढ़िएगा नेक्स्ट क्वेश्चन। और जो बैरो बैरोग्राफ रखा है ना, जो बैरोग्राफ है वो वायु दाब मापी होता है, ये ये वायु का दाब मापता है ना बैरोग्राफ से, क्या वायु का दाब मापा जाता है। तो ये भी आपको याद होना चाहिए। बैरोग्राफ से क्या मापते हैं? वायु का दाब मापते हैं। एनियोमीटर से वायु की गति, थर्मोग्राफ से थल जो जमीन होती है उसकी नापते हैं, रेनगेज से बारिश नापा जाता है ना, बारिश की मात्रा। आगे बढ़ेगा, ज्वालामुखी द्वारा कौन सा प्राकृतिक चक्र प्रभावित होता है? तब ज्वालामुखी आता है उसके द्वारा कौन सा प्राकृतिक चक्र जो होता है वह प्रभावित होता है? फास्फोरस चक्र, कार्बन चक्र, नाइट्रोजन चक्र या फिर गंधक चक्र। तो यहां पर राइट आंसर अपना क्या रहने वाला है? तो वो हो जाएगा अपना कार्बन चक्र जो होता है वो क्या होता है, इससे प्रभावित होता है ज्वालामुखी के फटने से, क्योंकि ज्वालामुखी फटेगा कार्बनिक पदार्थ क्या होते हैं, पृथ्वी से बाहर की ओर आते हैं, है ना। तो यहाँ पर कार्बन चक्र क्या होता है भाई, प्रभावित होता है। आगे बढ़ते हैं, इनमें से क्रायोस्फीयर क्या है? जो क्रायोस्फीयर है वह है क्या, ये आपको बताना है। बर्फ के अखंड भाग, पानी के विस्तार भाग, ऊपरी वायुमंडल या फिर रखा है वेजिटेशन बायोमास। तो यहां पर राइट आंसर क्या होगा? क्रायोस्फीयर क्या है? क्रायोस्फीयर क्या है? ये ऊपरी वायुमंडल है। क्या क्या है भाई? ऊपरी वायुमंडल को ही क्रायोस्फीयर कहते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सबसे ज्यादा वर्षा होती है, सबसे ज्यादा वर्षा कहां होती है? ट्रॉपिकल तंत्र में, टेम्परेट तंत्र में या फिर आर्कटिक में, अंटार्कटिका में। तो यहां पर राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है? तो बात करते हैं जो सबसे ज्यादा वर्षा कहां होती है, वो होती है ट्रॉपिकल तंत्र में। कहां होती है भाई? ट्रॉपिकल तंत्र में सबसे ज्यादा वर्षा होती है, है ना। टिप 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 टिप, इस प्रकार से याद कर लेना, टावर पर टिप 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 टिप, ठीक है, ट्रिप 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 ट्रिप। तो मतलब टिप टिप क्या होती है? वर्षा। सबसे ज्यादा वर्षा कहां होती है? ट्रॉपिकल तंत्र में। आगे देखेगा, सूर्य का विकिरण निम्नलिखित द्वारा पृथ्वी पर आता है। सूर्य का जो विकिरण होता है वो निम्नलिखित द्वारा पृथ्वी पर आता है, किसका द्वारा? चलन, संवहन, विकिरण या फिर ये सभी। तो देखो यहां पर रखा है सूर्य का विकिरण निम्नलिखित में से निम्नलिखित द्वारा पृथ्वी पर आता है, चालन, संवहन, विकिरण और ये सभी के द्वारा ही आता है। आगे देखते हैं, मृदा जल का प्रमुख स्रोत है। मृदा जल जो है उसका प्रमुख स्रोत क्या होता है? भूमि जल, कैपिलरी जल, वर्षण या फिर ए और बी दोनों। मृदा जल का प्रमुख स्रोत है।
मृदा जल जो है वो उसका प्रमुख स्रोत क्या होता है? मृदा के अंदर जल कहां से आती है? भाई वर्षण के द्वारा ही आती है, ठीक है। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, वर्षण द्वारा। आगे बढ़ते हैं, जैव विविधता में सम्मिलित है। जैव विविधता में क्या सम्मिलित है? पौधे, जानवर, सूक्ष्म जीव, ये सभी। तो आपको पता है जैव विविधता मतलब जीवों में पाई जाने वाली विविधता में क्या सम्मिलित है? भाई पौधे भी हैं, जानवर भी हैं, सूक्ष्म जीव भी हैं। तो राइट आंसर क्या होगा? उपयुक्त सभी रहने वाला है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो क्या है? जीव मंडल बनता है। जीव मंडल किनसे बनता है आपको बताना है। जीवित जीव, लिथोस्फीयर, वायुमंडल से, जीवित जीवों से, जीवित जीवों और लिथोस्फीयर से, जीवित जीवों, लिथोस्फीयर, वायुमंडल और जलमंडल से। तो जीव मंडल बनता है किससे बनेगा? भाई जीवित जीवों से बनेगा, लिथोस्फीयर से, वायुमंडल से और जलमंडल से। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा यहां पर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, पृथ्वी के निकट का वायुमंडल है। पृथ्वी के सबसे निकट का वायुमंडल कौन सा होता है? मेसोस्फीयर, थर्मोस्फीयर, ट्रोपोस्फीयर या फिर एक्सोस्फीयर। तो सबसे सबसे निकट कौन सा होता है? क्षोभ मंडल। कौन सा होता है भाई? क्षोभ मंडल होता है। और हिंदी इंग्लिश में से क्या कहते हैं? इंग्लिश में कहते हैं इसे ट्रोपोस्फीयर, ठीक है, ट्रोपोस्फीयर। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी रहने वाला है। आगे देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन देखा है अपना, मौसम मानचित्र पर दो ऐसे बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा जो बराबर सूर्य से प्रकाश प्राप्त करती है कहलाती है। मौसम मानचित्र पर दो ऐसे बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा जो बराबर सूर्य से प्रकाशित प्राप्त होती है, प्रकाश प्राप्त करती है, है ना, उसे क्या कहते हैं वह आपको बताना है। आइसोहेल, आइसोवार, आइसोथर, आइसोथर्म। तो वह क्या कहलाती है आपको यहां पर बताना है। देखो मौसम मानचित्र पर दो ऐसे बिंदु को मिलाने वाली रेखा जो बराबर सूर्य से प्रकाश प्राप्त करती है क्या कहलाती है? तो वह कहलाती है आइसोथर्म। क्या कहलाएगी भाई? आइसोथर्म कहलाएगी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। गरजता चालीसा है। गरजता चालीसा किसे कहते हैं? अंटार्कटिक समुद्र की प्रमुख जलधारा के लिए, पछुआ हवाओं के लिए, यूएसए और की सबसे बड़ी खतरनाक नदी के लिए, विश्व का सबसे बड़ा जलप्रपात के लिए। तो गरजता चालीसा है, गरजता चालीसा है क्या, ये आपको बताना है। तो गरजता चालीसा कैसे कहते हैं? गरजता चालीसा कहते हैं पछुआ हवाओं के लिए, ठीक है ना। आगे बढ़िएगा, क्या समुद्री किनारों की ओर लवणता क्या होती है? घटती है, बढ़ती है, स्थिर है या फिर अप्रभावी रहती है? तो बताना है कौन सा होगा। समुद्री किनारे पर जो लवणता होती है वो कैसी होती है?
कैसी होती है भाई? समुद्र की गहराई की अपेक्षा किनारों पर कैसी होती है? घटती है। कैसी होती है भाई? घटती है। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, ओरिजिन ऑफ स्पीसीज पुस्तक के लेखक हैं। प्रजाति की उत्पत्ति, है ना, वही बात हो रही है। तो ओरिजिन ऑफ स्पीसीज पुस्तक के लेखक हैं डार्विन, वैगनर, पाइथागोरस या फिर दे रखा है जेफडे। तो origin of citizen species, sorry, origin of species प्रजाति की उत्पत्ति पुस्तक के लेखक कौन है? तो वह हो जाते हैं अपने डार्विन जी, है ना। आगे बढ़ते हैं, समुद्र पृथ्वी का कितने प्रतिशत घेरते हैं? समुद्र जो है वो पृथ्वी का कितने प्रतिशत घेरते हैं? दस परसेंट, बीस परसेंट, पचास परसेंट या फिर सत्तर परसेंट। तो दे रखा है जो इस जलमंडल है, जो जल है वो पृथ्वी के कितने भाग पर है? इकहत्तर परसेंट पे है, ठीक है। और बात करते हैं थल जो है वो पृथ्वी के कितने भाग पर है? उनतीस परसेंट पे है। तो दे रखा है कि समुद्र पृथ्वी के कितने प्रतिशत को घेरता है, तो वो घेरता है सत्तर परसेंट, बाकी इकहत्तर परसेंट देने रखा है, वरना वही राइट होता, ठीक है। आगे बढ़िएगा, नेक्स्ट की बात करते हैं, भारत का दूसरा जीवमंडल आरक्षित क्षेत्र नंदा देवी स्थित है। तो नंदा देवी कहां पर है ये आपको यहां पर चूज करना है, ठीक है भाई। तो नंदा देवी कहां पर हो जाएगा? ये हो जाएगा अपने असम में, उत्तर प्रदेश में, उत्तराखंड में या फिर गुजरात में। तो नंदा देवी कहां पर है भाई? नंदा देवी हो जाएगा अपने उत्तराखंड में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, पर्यावरण को कितने प्रमुख संघटकों में विभाजित किया गया है? तो आपको बता रखे हैं जल, जल, वायु और थल। तो पर्यावरण को कितने प्रमुख संघटकों में विभाजित किया गया है? तो ये हो जाएगा अपना तीन भागों में, ठीक है ना। आगे बढ़िएगा, पृथ्वी के सभी जीवित जीव हैं, पृथ्वी के सभी जीवित जीव हैं जीवमंडल, समुदाय, बायोम या फिर सहवास। तो यहां पर राइट आंसर अपना क्या रहने वाला है? पृथ्वी के सभी जीवित जीव हैं, कैसे हैं भाई? समुदाय हैं, है ना, समुदाय में रहते हैं। तो बिल्कुल right answer option number B हो जाएगा। आगे देखेगा, नेक्स्ट question अपना कह रहा है जीवों के पारिस्थितिकी कारकों का योग पर्यावरण है, यह कथन किसका है? ये आपको बताना है। जे स्मिथ का, फिटिंग का, डी एच डेविड का या फिर ओडम का। तो यहां पर बताना है जीवों के पारिस्थितिकी कारकों का योग पर्यावरण है, यह कथन किसका है? तो ये अपना हो जाएगा ओडम जी का। किसका हो जाएगा भाई? ये अपने ओडम जी का हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, देखा है वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा है। दे रखा है ना कि वायुमंडल से क्वेश्चन आने ही वाला है। तो बात करते हैं नाइट्रोजन कितनी होती है? अठहत्तर परसेंट। ऑक्सीजन कितनी होती है?
ऑक्सीजन होती है 21 परसेंट। कार्बन डाइऑक्साइड कितनी होती है? 0.04 परसेंट। और मृदा में ऑक्सीजन कितनी होती है? तो मृदा में ऑक्सीजन जो होती है वो होती है छियालीस पॉइंट साठ परसेंट। सभी को आपको याद कर लेना है। तो बात करते हैं वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड कितनी है? 0.04 परसेंट तो कहीं देने रखा है, तो हम कहां जाएंगे? 0.03 परसेंट की ओर, ठीक है। तो right answer option number B हो जाएगा। आगे देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में कितने प्रतिशत पानी भूमि पर दूषित होता है? तो कितना प्रतिशत जो पानी है भूमि पर दूषित होता है? उनहत्तर परसेंट, एक परसेंट, छह परसेंट या फिर अट्ठाईस परसेंट। तो निम्नलिखित में से कितने प्रतिशत पानी जो है वो भूमि पर प्रदूषित होता है? तो वह होता है एक परसेंट भाग पर, ठीक है ना, बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं, रखा है जैव मंडल में आता है। जैव मंडल में क्या आता है? केवल जलमंडल, केवल वायुमंडल, केवल स्थल मंडल या फिर ये सभी। तो जीव का मंडल जैव मंडल, उसमें क्या आएंगे? केवल जलमंडल भी आएगा, वायुमंडल भी आएगा, स्थल मंडल भी आएगा। तो यहां पर क्या हो जाएगा? ये सभी रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं, फाउना से तात्पर्य है। फाउना से तात्पर्य क्या है? पशु जगत से, पौधा जगत से, दोनों से या फिर इनमें से कोई नहीं। तो फाउना जो है ना वो किससे तात्पर्य हो जाता है? इसका तात्पर्य है पशु जगत से। किससे? पशु जगत से। तो राइट आंसर होगा option number A. Next question को देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखा है निम्नलिखित में से कौन सी जैविक वस्तु नहीं है? तो जैविक वस्तु कौन सी नहीं है ये आपको बताना है, ठीक है, अजैविक बताना है। तो रखा है पौधे, कीट, जल, सूक्ष्म जीवाणु। तो यहां पर राइट आंसर हमारा क्या होगा? देखो बात करते हैं पौधे, कीट और सूक्ष्म जीव, ये कैसे हैं? जैविक हो जाते हैं। और जल जो हो जाता है वो क्या हो जाता है? अजैविक हो जाता है, है ना। तो यहां पर राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा अजैविक। अगर आप इस प्रकार से पता ना हो कि जैविक है या अजैविक है, ठीक है, तो आपको क्या करना है एग्जाम में? एग्जाम में करना है चारों को देखो ऑप्शन को, कौन सा बिल्कुल अलग है। तो पौधा, कीट और सूक्ष्म जीव सेम लग रहे हैं, जल बिल्कुल डिफरेंट लग रहा है, तो यहां पर इस प्रकार से भी जा सकते हैं, ठीक है। और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन हंड्रेड क्वेश्चन रखा है, समस्त अवयवों का कुल द्रव्यमान है। समस्त अवयवों का कुल द्रव्यमान है जीव रसायन ऊर्जा, जीव रसायन परिमाण, जीव रसायन ईंधन, इनमें से कोई नहीं। तो समस्त अवयवों का कुल द्रव्यमान मतलब भार है वो क्या हो जाएगा? जीव रसायन पिरामिड। तो यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, सॉरी परिमाण, ठीक है, जीव रसायन परिमाण। तो फ्रेंड जिस किसी को पीडीएफ डाउनलोड करना है वो कहां से करेंगे? वो करेंगे हमारी site W W W paper hacker.
Hacker dot in से, ठीक है, या आपको हमारी साइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट आपका यह हो जाता है। अगर आप आपने सारे के सारे पार्ट जो पढ़ा रहा हूं वो आप देख लोगे, एक प्रकार से अच्छे प्रकार से पढ़ लोगे तो आपका 80% आराम से कराओगे, ठीक है, 100 में से 80 क्वेश्चन आराम से आप टिक करके आने वाले हो, ठीक है। तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को कर देना सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस कर देना जो कि नोटिफिकेशन आपके घर पहुंचे, ठीक है। तो फ्रेंड्स जय हिंद, जय भारत सभी के लिए।